तो कैसे हो मित्रों, मज़े से ज़िंदगी बिता रहे हो कि नहीं? तो आज मैं बात करने वाला हूँ कुछ ऐसे मूवीज़ के बारे में जिसमें ढेर सारा घापाघाप और ढेर सारा टपाटप होगा। यानी कि स्वर्ग की सुंदरी अपना हुस्न दिखाएगी और कड़ाके के ठंड में भी जवानी में आग लगाएगी। तो अगर आप एक महिला और एक पुरुष को एक दूसरे में समाते, एक दूसरे का मन बहलाते और एक दूसरे के साथ रति क्रिया करते देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के अंत तक बने रहें, क्योंकि इन मूवीज़ में काम वासना और संभोग वाले दृश्यों को इस तरह से चित्रित किया गया जो आपके तन बदन में आग लगा देगा। तो अगर आप कमाल के हॉट और एडल्ट मूवी या वेब सीरीज़ देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे को भी दबा दें। तो चलिए स्वर्ग के अप्सराओं से मिलते हैं और कथा को यह आरंभ करते हैं। ग्रुपी ये साल 2010 में आई एक थ्रिलर मूवी थी। कहानी एक बैंड की है जो अपने शानदार गानों से तहलका मचा देते और अपने खतरनाक स्टंट से लोगों के दिलों में आग लगा देते हैं। लेकिन इन लोगों की चूतियागिरी और खतरनाक स्टंट की वजह से एक हौसी लड़का मारा जाता है। तो हौसी लड़के की सन की बहन अपने भाई का बदला लेने और उसके कातिलों को मारने निकल पड़ती है। मालदार लड़की अपने भाई का बदला लेने के लिए ऐसी ऐसी अदा दिखाती है और ऐसी ऐसी गंदी हरकतें करती है जिसे देखकर मज़ा आ जाएगा। तो अगर आप मालदार लड़की को बेड के अलावा कहीं और भी एक्शन करते देखना चाहते हैं तो इसे देख सकते हैं। सॉर्सरेस ये साल उन्नीस में आई एक एक्शन फैंटेसी मूवी थी। कहानी एक हाउसी आदमी की है जो दो बच्चों की बलि देना चाहता है और काली शक्तियों के ज़रिए दुनिया पर राज करना चाहता है। लेकिन मालदार औरत अपने जान पर खेलकर अपने बच्चों को बचा लेती है और हाउसी आदमी के हाथों खुद मर जाती है। किंतु कई सालों बाद दोनों बच्चे बड़े होकर माल बन जाते हैं और कई युद्ध कलाओं में भी निपुण हो जाते हैं। तो कैसे दोनों लड़कियाँ हाउसी आदमी को मारकर अपनी माँ का बदला लेती हैं, ये जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी होगी। सोरोरिटी रो ये साल 2009 में आई एक स्लैशर मूवी थी। कहानी कुछ मालदार और रसीली हसीनाओं की है जो ढेर सारा पार्टी करती हैं और ज़िंदगी का मज़ा उठाती हैं। लेकिन एक दिन कुछ मालदार लड़की मज़े के लिए एक हाउसी लड़के के साथ मौत का झूठा खेल खेलती हैं। किंतु इन लोगों के पैरों तले ज़मीन तब खिसक जाती है जब इस खेल के चक्कर में एक लड़की सचमुच में मर जाती है। और असली मज़ा तो तब आता है जब कुछ सालों बाद एक खतरनाक कातिल उन लोगों को मारने लगता है जो मौत के झूठे खेल में शामिल थे। तो क्या मरी हुई लड़की वापस आ जाती है और अपना बदला लेती है, ये जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी होगी। I spit on your grave ये साल 2010 में आई एक रेप रिवेंज मूवी थी। कहानी एक मालदार राइटर की है जिसकी कद काठी और फिगर एकदम कमाल का है। तो मालदार राइटर नया आइडिया पाने और अकेले में कुछ समय बिताने एक सुनसान इलाके में चली जाती है। लेकिन कुछ बदमाश लोग मालदार राइटर के साथ ढेर सारा घपाघप और टपाटप करके उसकी इज़्ज़त लूट लेते हैं। तो मालदार राइटर अपने इस अपमान का बदला ऐसे ऐसे तरीकों से लेती है जिससे बदमाशों की रूह काँप जाती है। तो अगर आप घपाघप और टपाटप के साथ कुछ खून खराबा भी देखना चाहते हैं तो इसे ज़रूर देखें। बिच स्लैप ये साल 2009 में आई एक एक्शन मूवी थी। कहानी तीन खूबसूरत और जवान लड़कियों की है जिनकी अपनी अपनी कहानी है। एक मालदार लड़की स्ट्रिपर है जो क्लब में लोगों को अपनी अदा दिखाती है, अपना कमर मटकाती है और उनका मनोरंजन करती है। दूसरी लड़की गैंगस्टर है जो बड़े बड़े बदमाशों के भी वाट लगा देती है और उनका ढोल बजा देती है। तीसरी लड़की काफ़ी मिस्टीरियस है जो कहाँ से आई है और क्या करती है ये बताना बहुत मुश्किल है। और असली मज़ा तो तब आता है जब ये तीनों खूबसूरत और जवान लड़कियाँ ये गैंगस्टर को लूटने का प्लान बनाती हैं। तो ये तीनों लड़कियाँ अपने प्लानिंग में कैसे कामयाब होती हैं ये जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी होगी।